अफ्रीका से तुअर आयात बढ़ने से बाजारों में फिलहाल घबराहट देखने को मिल रही है। पिछले सप्ताह अफ्रीका से एक जहाज सत्ताईस हजार टन तो दूसरा उन्नीस हजार टन का भारतीय पोर्ट पहुँचा है। इससे भारतीय बाजारों में पिछले सप्ताह तुअर की कीमतों में कुछ गिरावट देखने को मिली, लेकिन ज्यादा मंदी की गुंजाइश कम नजर आ रही है। दरअसल अक्टूबर में भारत ने लगभग एक लाख टन तुअर आयात के सौदे किए थे। एक लाख टन तुअर आयात के बावजूद पोर्ट पर अधिक स्टॉक नहीं है। इसका कारण है कि मिलर्स की छुटपुट मांग के साथ साथ सरकार को भी तुअर जा रहा है। वहीं नई तुअर की आवक में अभी देरी है। कर्नाटक में नई तुअर की आवक 10 से 15 दिसंबर से छुटपुट शुरू होने की उम्मीद है, लेकिन आवक का प्रेशर जनवरी में बनता दिखाई देगा। उधर कर्नाटक में इस साल तुअर का उत्पादन 60 फीसद से अधिक नहीं होने की उम्मीद जताई गई है। दरअसल महाराष्ट्र में फसल की स्थिति कुछ ठीक है, लेकिन जनवरी अंत या फरवरी में ही नई तुअर की आवक का प्रेशर बनता दिखाई देगा। अभी के लिए फिलहाल जिसके पास तुअर का स्टॉक है वो नवंबर अंत तक कम दामों पर बेचने के इच्छुक नहीं है और ऐसे में माना जा रहा है कि आगे चलकर तुअर की कीमतों में तेजी बन सकती है। Bureau report, market times TV.